Hello friends, a very welcome to all of you to the Success Educator. इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कंप्यूटर के क्वेश्चंस, जो कि पीवाईक्यू वीडियो रहेगा ये, यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं। आने वाले JOA IT computer operator के एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। और यहाँ पे ये जो क्वेश्चन लिए गए हैं ये computer operator का प्रीवियस ईयर का पेपर है, उससे क्वेश्चन लिए गए हैं। तो अगर आप स्कोर करना चाहते हैं कंप्यूटर सेक्शन में 120 प्लस, तो इन सीरीज़ को ज़रूर फॉलो करिएगा। साथ ही साथ पूरा प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा JOA IT को लेकर। तो होपफुली जो है ये एग्ज़ाम कंडक्ट होगा आने वाले समय में, तो उसके लिए जो है काफ़ी सारे स्टूडेंट ने जो है डिमांड करी थी कि कंप्यूटर पे जो है हमारे लेक्चर्स बनने चाहिए। तो आपकी डिमांड को देखते हुए उसके अकॉर्डिंग जो है मैं यहाँ पे ये सीरीज़ लेके आ रहा हूँ और डेली बेसिस पे जो है आपके ये क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करने से पहले चैनल को जो है Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि वीडियो जो है आपके फ़ोन तक आपको मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। With respect to a network interface card the term ten by hundred refers to. तो देखो एनआईसी के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है। एनआईसी किसको बोलते हैं? नेटवर्क इंटरफेस कार्ड को। नेटवर्क इंटरफेस कार्ड होता क्या है एक्चुअली? एक ये एक आपका एक हार्डवेयर कंपोनेंट है या हार्डवेयर डिवाइस बोल सकते हैं, जो कि आपके कंप्यूटर को किसके साथ जोड़ता है? ये जोड़ता है आपके इंटरनेट के साथ। तो कंप्यूटर को इंटरनेट के साथ जोड़ने के लिए हम इसको इस्तेमाल में लाते हैं। दूसरी बात ध्यान में रखिएगा दोस्तों कि इसको जो है हम नेटवर्क अडेप्टर भी बोलते हैं। तो नेटवर्क अडेप्टर हो चाहे एनआईसी हो, बात एक ही है। यहाँ पे ये जो बात की गई है, ये इसका आंसर जो होगा option number C, megabits per second में जो है इसकी यहाँ पे स्पीड बताई गई है दोस्तों। तो स्पीड जो है इनकी अलग-अलग टाइप की होती है, जो कि 10 एमबीपीएस से स्टार्ट होती है, देन 100 एमबीपीएस हो सकती है, 1000 एमबीपीएस हो सकती है, एंड then 1 जीबीपीएस तक जो है यहाँ पे इसकी स्पीड हो सकती है। तो ऑप्शन यहाँ पे सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। A hard disk is divided into tracks which are further subdivided into. तो देखो एक हार्ड डिस्क कैसी होती है, कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगी। मूविंग पार्ट्स रहते हैं उसके अंदर, और ये जो है ये आपके क्या हैं, ये इनको हम बोलते हैं ये ट्रैक्स हैं। अब ये ट्रैक्स जो हैं गाइस फर्दर डिवाइड होते हैं छोटे-छोटे इस तरह से सेक्शंस में, जिनको क्या बोला जाता है, इनको बोलते हैं हम सेक्टर बोलते हैं। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, option number B, that is sectors. ठीक है, और ये जो सेक्टर रहते हैं इनका जो साइज रहता है कंटेंट डालने का या फिर बोले डेटा डालने का, वो रहता है एक्चुअली फिक्स। ठीक है, सभी सेक्टर का जो साइज होगा वो फिक्स होगा। कितना होता है नॉर्मली, 512 बाइट्स का। तो याद रखिएगा एग्जाम में पूछा जाता है 512 बाइट्स का जो है इसका साइज रहेगा। ओके, तो एक और चीज़ याद रख लेना सेक्टर से रिलेटेड। सेक्टर्स क्या होते हैं, ये स्मॉलेस्ट फिजिकल स्टोरेज यूनिट होती है। क्या होती है, स्मॉलेस्ट फिजिकल स्टोरेज यूनिट।
किसकी? डिस्क की, ऑफ डिस्क, राइट। याद रखिएगा एग्जाम में पूछा जाता है। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ेंगे। बात करते हैं लेज़र प्रिंटर टेक्नोलॉजी के बारे में। इसमें पूछा जा रहा है कि लेज़र प्रिंटर टेक्नोलॉजी में जो है कंडीशनिंग स्टेज पे क्या होता है। तो अलग-अलग स्टेजेस होती हैं जब हम प्रिंट करते हैं लेज़र प्रिंटर के थ्रू, और याद रखिएगा प्रिंटर से हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है और ख़ास तौर पे लेज़र प्रिंटर से। तो यहाँ पे क्या आंसर हो जाएगा? Option number B, a uniform negative charge is placed on the photosensitive drum. एक रोटेटिंग ड्रम रहता है, उसके ऊपर जो है एक कोरोना वायर लगी होती है और उस कोरोना वायर को जो है नेगेटिवली चार्ज किया जाता है एंड then उसको जो है, अ, जो ये, अ, आयंस होते हैं ये नेगेटिवली चार्ज होते हैं, बेसिकली इनको चार्ज के थ्रू जो है यहाँ पे एक्टिवेट किया जाता है। तो इस तरह से जो है आपको ये चीज़ें देखने को मिलेंगी। इसके अलावा गाइज ये जो प्रिंटिंग होती है वो अलग-अलग फेजेस में होती है। तो ये फेजेस कौन-कौन से होते हैं ये थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए। पहला फेज होता है इमेज प्रोसेसिंग का। सबसे पहले क्या होती है? इमेज प्रोसेसिंग होती है। Then उसके बाद जो है चार्जिंग होती है, then exposing, exposing के बाद आपका डेवलपिंग स्टेज आती है, then आपकी ट्रांसफरिंग स्टेज आएगी, उसके बाद आपकी फ्यूजिंग होगी एंड अंततः जो है आपकी क्लीनिंग होगी एंड फिर रिचार्जिंग। तो ये अलग-अलग स्टेज में जो है आपकी लेज़र प्रिंटर प्रिंटिंग करता है। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे हम। What product is use to clean smudged key in keyboard. तो स्मज्ड कीज मीन्स जो कीबोर्ड जो कीज रहती हैं उसमें वो आपकी डर्ट के थ्रू जो है गंदी हो जाती हैं, तो उसको साफ कैसे करेंगे, बेसिकली ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो गाइज उसके लिए होता है all purpose cleaner, option D इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो डर्ट वगैरह जो लगी होती है आपके कीबोर्ड में कीज़ के अंदर वो निकलती नहीं है ऐसे, तो उसको जो है ऑल पर्पस क्लीनर या फिर आपका जो रबिंग अल्कोहल रहता है उसके थ्रू भी जो है आप इसको रिमूव कर सकते हैं, रबिंग अल्कोहल। ठीक है, तो इन दो तरीकों से जो है आप इसको रिमूव कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे, that is the mouse pointer moves erratically, what is the possible cause. तो कई बार क्या है कि आपका माउस पॉइंटर अच्छे से काम नहीं करता है, वो खुद भी खुद ही चलने लग पड़ता है, आप जिस तरफ ड्रैग करेंगे उस तरफ नहीं जाएगा वो, तो ये because of dirt होता है, तो ऑप्शन इसका स-, ए सही आंसर हो जाएगा। आजकल तो जो है आपके दूसरे L E D, L E D वाले जो है, अ, माउस आ रहे हैं, ठीक है, लेकिन पहले जो हमारे यूज़ होते थे वो बॉल वाले यूज़ होते थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन इंकजेट टेक्नोलॉजी को लेकर है। In inkjet technology the droplets of the ink are deflected by. तो इंकजेट प्रिंटर में जो ड्रॉपलेट्स रहती हैं वो कैसे डिफ्लेक्ट होती हैं? वो मल्टी डायरेक्शनल नोजल के थ्रू होती है। या गाइस याद रखिएगा, ऑप्शन इसका ए सही आंसर हो जाएगा। Moving to the next question, which provides the fastest access to large video files. तो बड़ी-बड़ी फाइल्स जो रहती हैं उनको एक्सेस देने के लिए जो है फास्टेस्ट एक्सेस कौन सा देगा, यहाँ पे कौन सी हार्ड ड्राइव देगी? E I D E, S C S I hard drive, I D E hard drive या फिर ऑप्टिकल हार्ड ड्राइव। तो यहाँ पे आंसर जो होगा, हार्ड ड्राइव की बात हो रही है तो S C S I hard drive जो है फास्टेस्ट एक्सेस देंगी। अब आपको पता होना चाहिए एस सी एस आई है क्या एक्चुअल में, तो इसका फुल फॉर्म होता है आपका स्मॉल कंपोनेंट सिस्टम इंटरफेस। क्या होता है? Small component system interface, right. So you have to remember this. अब देखो यहाँ पे बात आई हार्ड ड्राइव्स के बारे में, तो हार्ड ड्राइव्स अलग-अलग टाइप्स की होती हैं। तो टाइप्स कौन-कौन से होते हैं हार्ड ड्राइव के, ये जरूर पता होना चाहिए। साटा, पाटा, इसके अलावा ये मैंने आपको बताया S C S I and then एक एस एस डी। खैर ये तो सॉलिड स्टेट, अ, ड्राइव है, ये अलग उसमें आ जाएगा, ठीक है। तो साटा पाटा क्या होती हैं? ये आपकी सीरियल होती है। सीरियल क्या? एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट, ठीक है। तो serial advance technology attachment SATA और पाटा क्या हो जाएगा, यहाँ पे आप आगे पैरेलल लगा दीजिएगा, बाकी सेम फुल फॉर्म रहेगी, right. Parallel advance technology attachment and serial advance technology attachment, ठीक है। तो ये अलग-अलग टाइप की जो है आपकी हार्ड ड्राइव्स होती हैं। अब गाइस बात करें हार्ड ड्राइव जो है आईबीएम कंपनी ने सबसे पहले लॉन्च की थी, कब की थी? 1956 के अराउंड। 1956 में जो है आईबीएम कंपनी ने इसको इंट्रोड्यूस किया था। Moving to the next question now, R S two thirty two is a standard that applies to. तो आर एस थर्टी टू स्टैंडर्ड जो है किस में यूज होता है? सीरियल पोर्ट में, पैरेलल पोर्ट में, गेम पोर्ट में या फिर नेटवर्क पोर्ट में। तो गाइज इसका आंसर क्या हो जाएगा? सीरियल पोर्ट में। इंपॉर्टेंट है, आर एस टू थर्टी टू जो है ये सीरियल पोर्ट में यूज होता है। सीरियल पोर्ट की बात करें गाइज तो ये दो टाइप के होते हैं सीरियल पोर्ट, राइट। कौन कौन से दो टाइप के होते हैं? डी बी ट्वेंटी फाइव और एक होता है आपका D B nine. D B twenty five में कितने पिन्स होंगे? ट्वेंटी फाइव पिन्स होंगे, और डी बी नाइन में ऑब्वियसली कितने होंगे? नाइन पिन होंगे, राइट। स्लो, अगर हम बात करें सीरियल पोर्ट्स के बारे में दोस्तों तो ये स्लो होते हैं एज कंपेयर टू, अगर हम बात करें they are slow as compare to parallel ports, ठीक है। एक बात याद रखिएगा, पैरेलल पोर्ट्स फास्टर होते हैं और ये स्लो होते हैं। सीरियल पोर्ट्स कहाँ कहाँ पे यूज़ होते हैं, तो याद रखिएगा माउस में इसका यूज़ होता है, और जो आपके मॉडम्स होते हैं या फिर हम बोले नेटवर्क में जो यूज़ होता है वो आपका सीरियल पोर्ट यूज़ होते हैं। दूसरी तरफ पैरेलल पोर्ट्स अगर पूछा जाए तो कहाँ पे यूज़ होता है इनका, तो I hope आपको पता भी होगा, स्कैनर में जो है इसका यूज़ होता है, दूसरा प्रिंटर्स में जो है हम इसको यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसकी इमेज आपको ज़रूर देखनी है इंटरनेट पे। Next question, which help prevent power surges. कई बार क्या होता है, पावर इंक्रीज हो जाती है, पावर सर्ज हो जाती है, और जो हमारे बेसिकली जो टेलीविजन्स वगैरह रहते हैं या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस जो रहती हैं उनको बचाने के लिए जो है हम सर्ज सप्रेसर का यूज़ करते हैं। तो हमारा जो ऑप्शन यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा option A will be the right answer. उनको डैमेज होने से बचाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। What is the common language that computer use to talk with one another on a network. तो नेटवर्क पे जो कंप्यूटर आपस में कम्युनिकेट करते हैं तो कौन सी कॉमन लैंग्वेज का यूज होता है, क्लाइंट, अडेप्टर, प्रोटोकॉल या फिर ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑब्वियसली आंसर क्या होगा, प्रोटोकॉल के थ्रू जो है कंप्यूटर्स जो है कम्युनिकेट करते हैं, वो कौन सा है, T C P I P protocol के थ्रू, ठीक है। तो ये जो है यहाँ पे यूज होता है। Next question is in M S DOS what command you will use to display system date. अब सिस्टम की डेट आपको शो करवानी है एम एस डॉस के अंदर। ध्यान रखिएगा दोस्तों, एम एस डॉस हो गया आपका, दूसरा आपका यूनिक्स या फिर लिनक्स। लिनक्स और यूनिक्स की सेम ही कमांड्स हैं, तो ये आपकी इकट्ठी हो जाएंगी, तो इनको ज़रूर करके जाना है। तो सिस्टम डेट जो है आप कैसे वहाँ पे डालेंगे, date command, V E R command, disk या फिर फॉर्मेट। तो आंसर क्या होगा, option number A, that is date command के थ्रू, ठीक है। तो सिस्टम की डेट डेट कमांड के थ्रू जो है आप वहां पे बता सकते हैं। अब यहाँ पे वी ई आर कमांड क्या है, तो ये क्या करता है, it prints the, ये क्या प्रिंट करके देगा, नेम और वर्जन, किसका, ऑपरेटिंग सिस्टम का, ओएस का नेम और वर्जन को प्रिंट करके देगा वी ई आर कमांड, ठीक है। और डिस्क कमांड नाम की कोई कमांड नहीं होती। फॉर्मेट कमांड की बात करें तो ये क्या करेगा, ऑब्वियसली क्या करेगा, इरेज करेगा इंफॉर्मेशन फ्रॉम कंप्यूटर डिस्क, ठीक है, राइट। तो यहाँ पे इंफॉर्मेशन को इरेज करने के लिए हम इसका यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका, अ, डोस कमांड से रिलेटेड है। मैक्सिमम लेंथ कितनी हो सकती है गाइस डोस कमांड की by using the optional parameter. तो याद रखिएगा मैक्सिमम जो लेंथ हो सकती है वो हो सकती है 127 कैरेक्टर की। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा और ये क्वेश्चन काफ़ी बार जो है आपका रिपीट होता है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। In Unix which command is use to remove a file. तो यूनिक्स का क्वेश्चन पूछा गया है, अगर फाइल को रिमूव करना है तो आप कौन सी कमांड का यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे। तो सिंपल सी कमांड है, आपको आर एम यूज़ करना पड़ेगा। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। ध्यान दीजिएगा, रिमूव पूरा नहीं लिखना है आपको, आर एम लिखना है, ठीक है। इसके अलावा एम वी कमांड है यहाँ पे, तो एम वी क्या करता है, टू मूव फाइल या फिर डायरेक्टरी, किसी फाइल या फिर डायरेक्टरी को अगर आपने मूव करवाना है तो आप एम वी का यूज़ करेंगे, ठीक है जी, राइट, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। The agency that sits between the user and the Unix system is called. तो आपका यहाँ पे यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का जो हार्डवेयर रहता है या फिर हम स्ट्रक्चर की बात करें, स्ट्रक्चर जो रहता है वो किस तरह का रहता है। देखिए, सबसे पहले सबसे भीतर जो होता है इसका हार्डवेयर रहता है, उसके ऊपर जो है हम हमारा आता है कर्नल, ठीक है, एंड then उसके ऊपर जो है सिस्टम कॉल बोलते हैं इसको, या फिर इंटरफेस बोल देते हैं, या फिर मेन तौर पे इसको शेल बोला जाता है। फिर शेल के ऊपर आता है आपका क्या, यहाँ पे आता है एप्लीकेशन प्रोग्राम। तो यूज़र कहाँ पे है, यूज़र यहाँ पे एप्लीकेशन प्रोग्राम को यूज़ कर रहा है, तो ये हो गया यूज़र प्रोग्राम। और दूसरा यहाँ पे बोला यूनिक्स सिस्टम, तो यूनिक्स सिस्टम जो है यहाँ पे मेनली कर्नल, कर्नल और एप्लीकेशन प्रोग्राम के बीच में जो है आपका शेल होता है दोस्तों। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। What TCP/IP protocol is used for remote terminal collection service. तो कौन सा TCP/IP protocol use होता है जब भी रिमोट की बात आएगी, जब आपने किसी कंप्यूटर को रिमोटली एक्सेस करना है, ठीक है, तो आप वहाँ पे आंसर देंगे टेलनेट को, ठीक है। और टेलनेट क्या होता है, टर्मिनल नेटवर्क। तो आपका आंसर क्या होगा, टर्मिनल नेटवर्क, राइट। तो एक नेटवर्क प्रोटोकॉल है जो कि रिमोटली कंप्यूटर को एक्सेस कर सकते हैं आप इंटरनेट पे, राइट, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट चलेंगे, which command is use to create a Linux installation boot copy. Boot नहीं होगा, बूट कॉपी। तो लिनक्स इंस्टॉलेशन बूट कॉपी को क्रिएट करने के लिए जो है आप डी डी एंड रीराइट जो है कमांड का यूज करेंगे। ऑप्शन यहाँ पे डी इसका सही आंसर होगा। ओके, चलिए next is what command do you use to create Linux file system. अब देखिए लिनक्स में अगर आपको फाइल क्रिएट करना है तो आप कौन सी कमांड का यूज़ करेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार रिपीट होता है, ठीक है। तो एम के एफ एस का यूज़ करेंगे, make file M K F S, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, राइट।
Last question, not the least, not the last question, second last question है, which layer of the OSI model are managed by network protocol such as Microsoft Net View B E U I. तो कौन सी लेयर है OSI model में जो कि नेटवर्क प्रोटोकॉल के द्वारा जो है उसको मैनेज किया जाता है, जैसे माइक्रोसॉफ्ट नेटव्यू। तो नेटवर्क लेयर होगी और ट्रांसपोर्ट लेयर होगी, ठीक है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। Which is not a logical database structure, इनमें से आपको बताना है कौन सा लॉजिकल डेटाबेस स्ट्रक्चर नहीं है। तो गाइज ट्री भी होता है, रिलेशनल भी होता है, नेटवर्क भी होता है, लेकिन ये नहीं होता। तो हमारा आंसर क्या ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, chain is not a logical database structure. देखिए दोस्तों कंफ्यूज मत होना, ट्री को जो है हायरार्किकल स्ट्रक्चर भी बोलते हैं, ठीक है, हायरार्किकल डेटाबेस स्ट्रक्चर। तो तीन टाइप के होते हैं, हायरार्किकल, रिलेशनल एंड नेटवर्क, ठीक है, और हायरार्किकल को ट्री भी बोलते हैं, ट्री को हायरार्किकल भी बोल देते हैं। ओके, चलिए लास्ट क्वेश्चन है आज का, that is which language is used by most of the DBMS for helping their user to access data. Data को एक्सेस करने के लिए जो यूजर किस टाइप की जो है, अ, लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं, तो यहाँ पे आंसर होगा क्वेरी लैंग्वेज का। एस, एस क्यू एल मत कर देना, स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज मत कर देना, अगर क्वेरी लैंग्वेज ऑप्शन में है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा, ठीक है। तो ये आज हमने 20 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं प्रीवियस ईयर के। इस तरह से हम डेली बेसिस पे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। अगर आपका रिस्पॉन्स जो है यहाँ पे बेहतर रहता है तो मैं इसको आगे भी कंटिन्यू करूंगा। वीडियो अच्छा लगता है तो काइंडली लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और पीडीएफ के लिए आपने यहाँ पे जाना है Success Educator 1 Telegram channel का मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, वहाँ पे जाके भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। अदरवाइज टेलीग्राम पे सर्च करके Success Educator 1 पे भी जो है आप डायरेक्टली जा सकते हैं, और इंस्टाग्राम पेज पे भी जरूर जुड़िएगा, यहाँ पे मैं इन्फॉर्मेशन यहाँ पे अब डालने लगूंगा। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।